के लिए अभी फिलहाल अठारह साल से ऊपर के लोगों को वैक्सीन लग रही है और अगले महीने से भारत में बच्चों को भी कोरोना वैक्सीन लगने की शुरुआत हो सकती है। बच्चों के वैक्सीनेशन के लिए अभी सरकार की ओर से कोई ऐलान नहीं किया गया है, लेकिन वैक्सीनेशन सेंटर्स अभी से तैयार होने लगे हैं। ऐसे में वैक्सीनेशन सेंटर्स बनाए जा रहे हैं जहां बच्चे हंसी खुशी आएं और वैक्सीन लगवाने के बाद भी हंसी खुशी जाएं।
बच्चों की वैक्सीन के अप्रूव होने के ऐलान के साथ ही बच्चों के लिए वैक्सीन सेंटर भी बनाए जाने लगे हैं। दिल्ली के एक सेंटर में बच्चों के लिए ऐसा ही खूबसूरत वैक्सीनेशन सेंटर तैयार किया गया है, जहां आने वाले बच्चों को इंजेक्शन लगने का एहसास भी नहीं होगा। ऐसा हम क्यों कह रहे हैं, ये तो आप इन तस्वीरों को देखकर ही समझ गए होंगे। स्पाइडरमैन से लेकर डोरेमोन तक बच्चों के पसंदीदा कार्टून कैरेक्टर यहाँ पर हैं और यहाँ बच्चों को एंगेज करने के लिए कई तरह की एक्टिविटीज भी हैं।
भारत में जल्द ही बच्चों को वैक्सीन लगाए जाने की शुरुआत होने वाली है, तो ऐसे में दिल्ली में वैक्सीनेशन सेंटर भी इस तरह से तैयार किए जा रहे हैं ताकि जब बच्चे वहां पर आएं तो उनका ध्यान कलर्स पर रहे, अपनी पसंद की चीज़ों पर रहे, कार्टून्स पर रहे, खेल खिलौनों पर रहे, लेकिन वैक्सीन से लगने वाला दर्द या उससे होने वाला डर बच्चों को ना सताए। हम आज आपको ऐसा ही एक वैक्सीनेशन सेंटर दिखाने जा रहे हैं जो कि अब तैयार हो चुका है पूरी तरह से बच्चों के लिए, सिर्फ वैक्सीन का इंतज़ार है। इस वैक्सीनेशन सेंटर को इस बात को ध्यान में रखकर डिज़ाइन किया गया है कि सब तरफ ऐसे कलर्स हों, ऐसे कार्टून्स हों या ऐसे आइटम्स हों जिसमें बच्चों को बिजी भी किया जा सके और उनको वैक्सीन लगने का पता ना चले।
दिल्ली के तिलक नगर में बना बच्चों का ये वैक्सीनेशन सेंटर दिखने में तो काफी लुभावना है ही, लेकिन यहाँ आने वाले बच्चों के लिए ये कितना सुरक्षित है, इसके बारे में हमें बताया वैक्सीन सेंटर के डायरेक्टर समीर भाटी ने।
हमने देखा था कि कोविड टेस्टिंग के दौरान भी बच्चों के अंदर और बच्चों बच्चों से ज़्यादा पेरेंट्स के अंदर जो एक एंग्जाइटी थी, उसी चीज़ को ध्यान रखते हुए जैसे हमने पहले कोविड टेस्टिंग बच्चों के लिए तैयार की, ऐसे ही अडल्ट्स के लिए वैक्सीनेशन सेंटर अलग से चल रहा है, पर बच्चों का हमने सोचा कि उस अडल्ट वाले वैक्सीनेशन सेंटर में ना उनको वैक्सीन लगा के बच्चों के लिए अलग से ये तैयार किया जाए।
यहाँ कुछ बच्चे भी मौजूद थे, लेकिन इन पर भी माहौल का असर कुछ ऐसा हुआ कि ये बच्चे वैक्सीन और सुई लगने से बिल्कुल भी नहीं डर रहे, बल्कि बता रहे हैं कि वो वैक्सीनेशन के लिए कितने उत्साहित हैं।
वैक्सीन तो अब आ गई है, ये बताओ सुई लगवाते हुए, इंजेक्शन लगवाते हुए डर लगता है तुम्हें?
नहीं, डर कैसा?
डर नहीं लगता है?
नहीं।
और वैक्सीन जब आएगी तो लगवाने के लिए आओगी?
हाँ, बिल्कुल।
बिल्कुल आओगी।
हाँ, क्योंकि अगर मेरी वैक्सीन लग जाएगी तो मैं जल्द से जल्द बाहर जा सकूँगी, खेलूँगी। कब से लॉकडाउन के चक्कर में हम सब घर में ही हैं, घर में ही सब एक्टिविटीज़ कर रहे हैं।
मैं लगवाऊंगा क्योंकि अब आजकल इंटरेक्शन ख़त्म हो गई है। मेरे टीचर्स, मेरे फ्रेंड्स सब एक स्क्रीन के थ्रू मिल रहे हैं। आइज़ पे स्ट्रेन भी बहुत पड़ता है स्क्रीन से। और जैसे ही हमें वैक्सीन लगेगी स्कूल खुल जाएंगे, मैं बहुत सारी चीज़ें कर पाऊँगा।
बारह से सत्रह साल तक के बच्चों के लिए वैक्सीनेशन सेंटर पर वैक्सीन लगाई जाएगी, जबकि बारह साल से कम उम्र के बच्चों के लिए घर घर जाकर वैक्सीन लगाने का अभियान चलाया जाएगा।
स्वास्थ्य मंत्रालय और नीति आयोग की तरफ से इस बात पर भी मंथन किया जा रहा है कि बच्चों को कोवैक्सीन और जाइडस की वैक्सीन ही दी जाए। कोरोना के खिलाफ लड़ाई में वैक्सीन ही सबसे बड़ा हथियार है और अब बच्चों की वैक्सीन अप्रूव होने के फैसले से कोरोना की तीसरी लहर की आशंका को हम और भी कम करने की दिशा में आगे बढ़ रहे हैं। दिल्ली से संवाददाता पूजा मक्कड़ के साथ ब्यूरो रिपोर्ट, जी मीडिया।